पुलिस ने करीब दरजन भर लोगों को हिरासत में ले लिया सिंगस्त उजयन मेले में एक अदशी पर होने वाले सिनान के लिए भारी संख्या में शरद्धालियों की भीड रामगाट पर जुटी शिप्र नदी पर शरद्धा की डुपकी लगाने पहुची भीड को डोन कैबरे से शूट किया गया सिंगस्त कुम लिमका वुक आफ वर्ड रिकॉर्ड में नाम दर्श करने की ओर बढ़ रहा है पुलिस अब बंदर के खलाब धारा दर्श करने को लेकर पशोपेश में है प्रधान मंत्री नरेंद मोधी के उज्जैन दोरे को लेकर प्रशासम तयारीयों में जुटा है मोधी के सौकत के लिए एक विशेश कुटिया बनाई गई है गोबर से लिपी कुटिया को एसी, फिरिच और अन्यसो विधाओं से तयार किया गया है मोधी 14 जुलाई की कारेकरम में समिलित होंगे SL गुरूप के चेर्मेन डॉक्टर सुबाश चंद्रा ने कहा बीकर रेट से 50 क्लमेटर दूर थार के रेगस्तान में उलका प्रिंट देखे जाने की बात सामने आ रही है रेगस्तान में करीब 40 फीट गहरा और 5 फीट चोड़ा गड़ा हो गया है पिर शासन ने मामले की गंबीरता को देखते हुए जाशू कर दी है बिजली बचाने की कवाइद में उत्तर पश्यम रेलवे बिजली सननक्चा सब्ता हमना रहा है जोन में खेले में बिजली सननक्चा उपकरोणों की प्रदर्शनी लगाई गई इस मौके पर पश्यम रेलवे के AC GM अरविंद कुमार ने कहा कि इस प्रदर्शनी के माध्यम से करमचारी और अधिकारियों के द्वारे लोगों को जागरू किया जाएगा फूरू में पिरेमी जोडे ने जहर खा कर जान देने की कोशिश की दोनों कॉलेज में पढ़ते हैं और दो दिन से घर से फरार थे लोगों ने अचेत हालत में इने अस्पताल पहुंचा आया जहां दोनों की इस्तिति नाज़ुक बनी हुई है कोटा में डॉक्टर भीमराव अंबेट का छातरवास की दुरदशा की तस्वीर सामने आई है खाने के आटे और दलिये में कीले रेंगते रज़र आ रहे हैं जबकि बच्चों के सोने की जगां पर गंदगी फैली हुई है